घर से बेघर होने के बाद जय भानुशाली के रिएक्शंस आए हैं सामने। जय भानुशाली ने फाइनली interview के दौरान किए हैं बड़े बड़े खुलासे। करण कुंद्रा तेजस्वी प्रकाश के रिश्ते को लेकर दिया बड़ा बयान और साथ ही साथ आखिरकार उनके शॉकिंग eviction पर भी जय भानुशाली के रिएक्शंस क्या हैं, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। वेल गाइज, आपको बता दूं कि बिग बॉस के घर में जय भानुशाली का हुआ शॉकिंग eviction. ऐसे में कोई भी ऐसा कंटेस्टेंट नहीं था जो एक्सपेक्ट कर रहा था कि जय भानुशाली हो जाएंगे घर से बेघर। ऐसे में आपको बता दूं कि उनके वोट्स काफ़ी कम आए थे, जिसकी वजह से जय भानुशाली घर से बेघर हो गए। और लगातार आपको बता दूं कि घर से बेघर होने के बाद अब interview दिया है जय ने, जहां पर उन्होंने कहा कि वेल आ, मैं यहाँ घर के अंदर और भी ज़्यादा दिनों तक रहना डिजर्व करता था। मैं अपने eviction से थोड़ा शॉक्ड हूँ, लेकिन मैं अपसेट नहीं हूँ क्योंकि मैंने शो को बहुत डिग्निटी के साथ खेली है और डिग्निटी के साथ खेलने की वजह से मुझे किसी बात का कोई अफसोस नहीं है। ऐसे में जय भानुशाली का ये कहना है कि वेल बिग बॉस के घर में नोक झोंक तो लगे रहते हैं। वेल जहां उनसे ये पूछा गया कि करण कुंद्रा और तेजस्वी प्रकाश का रिश्ता रियल है या फिर फेक, जिस पर करण कुंद्रा और तेजस्वी प्रकाश के लिए ये कहते नजर आए जय कि ये दोनों तो इस शो की जान है, क्योंकि इन दोनों ने जिस तरीके से अपना कपल गोल्स भी कंप्लीट कर रहे हैं और कहीं ना कहीं पॉपुलैरिटी भी गेन कर रहे हैं तेजरन के वेल हैशटैग तेजरन के साथ। ऐसे में जय भानुशाली करण और तेजस्वी के रिश्ते को रियल बता रहे हैं और बता रहे हैं कि ये शो के जान है। वहीं जब उनसे ये पूछा गया कि टॉप थ्री कंटेस्टेंट्स में वो किस किस तीन कंटेस्टेंट को देखते हैं, जहां पर उन्होंने करण कुंद्रा, तेजस्वी प्रकाश और प्रतीक सहजपाल का नाम लिया। जी हां, उन्होंने प्रतीक सहजपाल के साथ भी अपनी जितनी भी दुश्मनी थी, तकरार थी, उसको खत्म कर लिए थे और उनके साथ वेल दोस्ती भी कर रहे थे, बातचीत भी होती थी जय भानुशाली की बहुत हल्की फुल्की सी। ऐसे में वेल कहीं ना कहीं जय ने ये कहा कि प्रतीक के अंदर विनिंग क्वालिटीज है, प्रतीक जीतने के लिए कुछ भी कर सकता है। इसके अलावा जब जय भानुशाली से उनके बेस्ट मोमेंट के बारे में पूछा गया बिग बॉस के घर का, तो उन्होंने बताया कि जब मेरी वाइफ माही ने मेरे लिए ब्यूटीफुल सरप्राइज भेजा था, मेरी बेटी के कपड़ों से बने हुए ब्लैंकेट को, वो मेरे लिए सबसे बेस्ट मोमेंट था। तो अब जय भानुशाली तो हो चुके हैं घर से बेघर और बेघर होने के बाद उन्होंने ये शॉकिंग रिएक्शंस और बयान दिया था कि वेल वो अभी डिजर्व करते थे और भी ज़्यादा दिनों तक घर के अंदर रहना, लेकिन फाइनली उनका हो चुका है eviction. अब जय भानुशाली के इन तमाम रिएक्शंस पर आप भी अपने स्टेटमेंट्स दीजिए हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर। तमाम बॉलीवुड और टीवी दुनिया से जुड़ी हर एक खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।